Welcome back. आज है Day 4. आज हम बात करेंगे team and clients and business model की। ठीक है, Day 1 पे हमने बात की थी ग्रोथ के बारे में, Day 2 पे हमने बात की थी ऑटोमेशन सिस्टम्स के बारे में, Day 3 पे हमने बात की थी your most important activity queen bee role, और आज है Day 4. आज हम बात करेंगे टीम एंड क्लाइंट्स के बारे में। ठीक है, बिजनेस मॉडल कैसे एक ऑब्सेस्ड बिल्कुल पागल टीम बिल्ड करना है हमको, जो चाहते हो, you want people on your team who will do anything for you, jump off buildings, run through walls and believe they can fly because of you, है ना। तो आप चाहते हो कि आपके पास एक ऐसी टीम हो जो छत पर से कूद जाए, दीवारों के ऊपर से फांद जाए और उसे यकीन हो कि वो उड़ सकती है क्योंकि आप हो, आपकी वजह से। ठीक है, तो लैरी वैन टूली एक मेगा सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं जिन्होंने वॉरेन बफेट को 4 बिलियन की कंपनी अपनी सेल की। कई कंपनियों में से एक कंपनी उन्होंने अपनी सेल की। वो कहते हैं कि जब भी वो नए लोगों को मिलते हैं तो उनसे हाथ मिलाते हैं, उन्हें अपनी तरफ पकड़ घसीट लेते हैं ताकि वो उनके करीब में आ जाएं और उनसे कहते हैं मैं चाहता हूं कि तुम मेरी कंपनी के लिए, मेरे लिए काम करो। तो जितने भी मेगा सक्सेसफुल बिजनेसमैन होते हैं, जितने भी बहुत ज्यादा सक्सेसफुल लोग होते हैं, ये लोग एक चीज में मास्टर होते हैं। किसमें? रिक्रूटिंग में। रिक्रूटिंग मतलब सिर्फ रिक्रूटिंग पीपल की रिक्रूटिंग नहीं, कस्टमर्स की रिक्रूटिंग, वेंडर्स की, स्ट्रेंजर्स की, वेटर्स की, वेटरेस की, डोरमैन की, किड्स की, एवरीवन और एवरीवेयर। आप एक बात बताइए, 16 साल का लड़का, 17 साल का लड़का, 18 साल का लड़का जैसे ही 18 साल पार करता है, ऊपर निकलता है, और अब तो और पहले भी, तो वो जान जाता है ना कि अपने मतलब की चीज को कैसे और कहां ढूंढना है। आप मेरा इशारा समझ रहे हैं ना? जैसे ही लड़का बालिग होता है उसको बताना नहीं पड़ता है कहां चौराहे पे खड़ा होना है, कहां रोड इंस्पेक्टरी करना है। उसको मालूम होता है कि उसके मतलब की जो चीज है वो उसे कैसे और कहां ढूंढनी है। और हमारे पास लोग आते हैं और कहते हैं सर कैसे कहां मिलेंगे लोग, अच्छे लोग कैसे हैं, कस्टमर कैसे, एजेंट कैसे बनाएं, रिक्रूट कैसे करें। तो समझिए कि आपको कौन सी चीज चाहिए है और कौन सी चीज कहां मिलेगी। तो राइट पीपल कहां मिलेंगे, ये चीज अपने दिमाग में से निकाल दीजिए कि दुनिया में राइट पीपल होते हैं। राइट पीपल नहीं मिलते, सही लोग होते ही नहीं है दुनिया में। दुनिया में सब टेढ़े मेढ़े। आप ये देखिए कि मेरे बिजनेस के लिए, मेरे काम के लिए, मेरे लिए कौन फायदेमंद है, तो वो आपको कैसे मिलेंगे। मैं दो तीन चीजें देखता हूं जब मैं हायरिंग करता हूं। नंबर 1 पे मैं देखता हूं कि नेगेटिविटी, नेगेटिविटी तो नहीं है उसमें, नो नेगेटिविटी अलाउड here. बड़े बड़े बोर्ड लगे हैं, साइन बोर्ड लगे हुए हैं। नेगेटिविटी अगर है तो नेगेटिविटी किल करती है आपको, आपके बिजनेस को, आपके परिवार को, आपके पैसे को, हर चीज को तबाह करती है। नेगेटिव लोगों को निकाल के बाहर करिए। पॉजिटिव लोग चाहिए होते हैं हमें, जो पॉजिटिव हों, जिनका एटीट्यूड, नजरिया अच्छा हो, जिनमें तरबियत हो। मैं एक्सपीरियंस नहीं देखता हूं कि उसने कितना काम करा, कितना काम नहीं करा। उसके अंदर आगे बढ़ने का जज्बा है, सीखने का जज्बा है, समझने की चाहत है। जो समझना नहीं चाहता है, जो सीखना नहीं चाहता, उसे सिखाया नहीं जा सकता। जिसके अंदर भूख है, प्यास है काम करने की, कुछ चीजें हैं जो मैं शेयर करूंगा, नोट करते रहिएगा।
उसके स्ट्रेंथ देखता हूँ, कल्चर देखता हूँ, बस बाकी ज्यादा नहीं देखता हूँ उसकी क्वालिफिकेशन क्या। अगर वो क्रिमिनल भी है तब भी मैं उसे हायर कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे दो तीन चीजें देखना होती हैं, और वो तो इतनी निगाह में है ही, शार्पनेस के निगाह देख के इंसान पहचान लेते हैं। पूरा बायोडाटा आंखों में स्कैनर लगे हुए हैं, घन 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 घन, पूरा बायोडाटा सामने आ जाता है स्कैन। वो बायोडाटा लेके आया, बायोडाटा से मतलब ही नहीं है क्या है क्या नहीं, वो उसको देखा एक बार में देख के ही सब मालूम हो जाता है। आप में से कितने लोग हैं जो फौरन देख के पहचान लेते हैं? जो बिजनेसमैन है वो देख के पहचान लेते हैं कस्टमर को भी कि ये कस्टमर लेगा नहीं लेगा, खरीदेगा नहीं खरीदेगा, यस और नो, है ना, आपको पता हो जाता है। आप देखते हैं, आपको मालूम हो जाता है कि ये लेने वाला है कि नहीं लेने वाला है, ये खरीदेगा नहीं खरीदेगा, ये कैसे आता है, है? आदमी को देख के पहचान लेते हैं, बहुत बड़ी चीज है, ठीक है। उसके बाद में हमारे यहाँ पे एक एजुकेशन सिस्टम है, एक ट्रेनिंग सिस्टम है। आपके यहाँ पे ट्रेनिंग सिस्टम है? अगर नहीं है तो डेवलप करिए। ट्रेनिंग सिस्टम बहुत जरूरी है कि आपके कल्चर, आपका ट्रेन करने का तरीका आपके यहाँ पे होना चाहिए, बहुत जरूरी है। अगर नहीं है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर है seven seven four two nine five nine one five one, आप हमसे ट्रेनिंग ले सकते हैं। कोई भी हो, अननोन पर्सन हो, कुछ भी हो, वो पहले नंबर पे क्या करते हैं, रिक्रूट करते हैं अपने यहाँ पे लोगों को, ठीक। ये चीज मुझे बहुत देर में आई समझ में कि क्योंकि जितने भी बड़े टॉप लेवल के बिजनेसमैन हैं वो क्या करते हैं, वो स्कोर करते हैं टॉप नॉच टैलेंट को। इसी चीज ने मेरे बिजनेस करने और इन सारी चीजों को देखने का नजरिया बदल दिया। अगर आपके पास ऐसी टीम नहीं है जो बंदे आपको ग्रो कराने, आपके बिजनेस को ग्रो कराना चाहते हो, टॉप नॉच बेस्ट टैलेंट नहीं है, तो शेम ऑन यू. तो आपको शर्म आनी चाहिए कि आपके पास ऐसे बंदे, ऐसे लोग नहीं हैं, क्योंकि you can't grow your business. आप अपना बिजनेस ग्रो नहीं कर सकते हैं जब तक आपके पास टैलेंटेड, बेस्ट टैलेंटेड टीम, अच्छे लोगों की टीम नहीं होगी। क्योंकि बिजनेस कौन चलाता है? टैलेंटेड लोग ही चलाते हैं। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक आपको बिजनेस बनाने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ करने, आपके पास एक लोगों की भीड़ हो, एक, एक ऐसे लोग हों जो लोग ही आपको आसमान पे पहुंचा देते हैं, क्योंकि वो ही आपको बना देंगे। अगर आपके पास टैलेंटेड लोग हैं तो जैसे लोगों के साथ में आप रहेंगे वैसे ही बन जाएंगे, ठीक है। वन मैन शो को बंद कर दीजिए, क्योंकि वन मैन शो बेकार है, सक्सेसफुल नहीं है। 22 मिलियन स्मॉल बिजनेसेस हैं लाइसेंस्ड यहां इंडिया में, और उनके पास कोई इंप्लॉय नहीं है, कोई इंप्लॉय नहीं। 75% ऑफ बिजनेस बिजनेसेस हैं ऑपरेट विद वन पर्सन, वो अकेले ऑपरेट करते हैं सारे बिजनेस को। आपको लगता होगा ना यार किससे क्या करवाऊंगा, इससे बढ़िया तो मैं खुद ही कर लेता हूं। ये जो दिमाग में चीज है ना, ये निकालना होगा। ये बिजनेस नहीं है, यह टॉर्चर है, क्योंकि आप एक कैदी की तरह जेल में बंद रहते हो। अगर आप अकेले सारे काम कर रहे हो तो आप एक कैद में हो, जेल में हो, प्रिजनर हो आप। तो what makes a person start a business and then be a person only who works there.
तो आपको कमिटेड होना है कि आपको स्टे स्मॉल रहना है कि बड़ा करना है बिजनेस। बड़ा बिजनेस करना है तो आपको ग्रो करना होगा। मैंने अपना सेमिनार बिजनेस जब स्टार्ट करा तो मैंने हायर करी एक टीम। मुझे लगता था कि मैं सब कुछ कर सकता हूं अकेले। फिर मैंने एक बंदे को हायर करा जिससे बहुत ज्यादा हेल्प हुई। फिर मैंने अपना कंसल्टिंग बिजनेस, सेकंड बिजनेस मैंने स्टार्ट किया और वो भी मैंने एक पार्टनर के साथ में स्टार्ट किया, है ना, और वो बहुत तेजी से बढ़ा क्योंकि उसने मार्केटिंग और बहुत सारी चीजें संभाल ली थी। तो आप अकेले क्या क्या करोगे? तो आपके पास में अच्छे लोग कैसे आएंगे? अच्छे लोग होते नहीं है, राइट लोग वो नहीं जो आपके टैलेंटेड लोग, बेस्ट टैलेंटेड लोग कैसे आएंगे? आपको अपने यहाँ पे कल्चर एक बेहतरीन डेवलप करना होगा। अगर आपके यहाँ एक कल्चर है जहां पे लोग काम करना चाहते हैं, मतलब आप एक प्रोफेशनल की तरह अपने आप को, एक्सपर्ट की तरह अपने आप को आप प्रेजेंट कर देते हैं। वो वाला चैप्टर था ना, वो चैप्टर अगर आपने देखा आइडेंटिटी के बारे में, वो चैप्टर देखा था ना, अपनी आइडेंटिटी और बिजनेस की आइडेंटिटी, जिसमें आप जब अपने आप को एक्सपर्ट की तरह प्रेजेंट करते हैं, आपको एक एनवायरमेंट, एक ऐसा कल्चर एक डेवलप करना होता है अपने यहां पे, ताकि जो टैलेंटेड लोग हैं वो आपको खुद कांटेक्ट करें, आपको अट्रैक्ट करें, अट्रैक्ट, रिटेन और हायर। तो वो आपके पास तभी रुक पाएंगे जब आपका कल्चर डेवलप होगा, जब आपके पास एक एनवायरमेंट होगा, है ना, तो आपके पास बेस्ट टैलेंटेड टीम रुक पाती है। जब आप अपना कल्चर डेवलप कर लेते हो और आपके पास एक एनवायरमेंट होता है तो आपके पास बेस्ट टैलेंटेड टीम रुक जाती है, जिन्हें अपना फ्यूचर सेफ दिखता है, जिन्हें दिखता है कि यहां पर हम बहुत कुछ कर सकते हैं, उनका फ्यूचर है, ब्राइट फ्यूचर है और उन्हें बहुत कुछ दिख रहा है, अपना सपने उन्हें अपने साकार होते दिख रहे हैं, तो वो वहां पे रुक जाते हैं जहां पे उन्हें लगता है कि यहां पे मेरे सपने पूरे हो जाएंगे। अगर वो सिर्फ काम चलाऊ काम हो रहा है तो नहीं। और पैसा दीजिए, अच्छे टैलेंट को अच्छा पैसा देना होता है। अगर आप अच्छा पैसा नहीं देते हैं, क्योंकि ग्रेट पीपल ही हैं जो आपके बिजनेस के लिए वाइटल हैं, सर्वाइवल वरना करते रह जाएंगे। अच्छे लोग, अच्छा पैसा मिलेगा तभी रुक पाएंगे, वरना वो काम में चोरी करेंगे, गारंटी है। अच्छा पैसा नहीं देंगे तो वो काम में चोरी करेंगे, कम पैसा होगा, क्योंकि उनको तो चाहिए ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how to find the best, कैसे हम बेस्ट टैलेंटेड टीम को फाइंड करें और हायर करें, ठीक है, क्योंकि ये आपकी पावर है, मेन है पावर। तो develop a reputation as a place people want to work. आपको एक रेपुटेशन बनाना होती है जहां पे लोग चाहें कि आपके साथ में काम करें, नंबर वन, ठीक है। नंबर टू है ऑलवेज बी हायरिंग। भैया जब प्यास लग रही है तब कुआं खोदेंगे तो पानी गंदा आता है। आपको हमेशा हायरिंग करना होती है। आपके यहाँ पे एक सिस्टम हो, एक, एक ट्रेनिंग हो, आपके यहाँ पे एक सिस्टम हो, एक डेवलपमेंट हो कि वहां पे आते रहते हैं, ट्रेन होती रहती है, ट्रेनिंग चलती रहती है, एक सिस्टम है, एक आपने पूरा वो बना रखा है, ठीक है, कि आपके यहाँ पे एक प्रोग्राम है कि उससे गुजरना ही पड़ता है। तीस दिन का है, पंद्रह दिन का है, पैंतालीस दिन का है, वहां पे नए बंदे आएंगे, उन्हें ट्रेनिंग मिलना ही मिलना है। ये नहीं कोई जरूरी कि पुराना है बीस साल से काम कर रहा है, आठ साल से काम कर रहा है, नहीं, आपके अपना कल्चर है, आपका अपना एटमॉस्फेयर है, आपका अपना एनवायरमेंट है, आपकी अपनी सारी चीजें, तो वहाँ पे आप सब सिखाएँगे, बताएँगे और उन्हें ट्रेन करेंगे, ठीक है। Always be hiring, not just when a position is open. जब पोजीशन है तभी आप हायर करते हो तो दिक्कत होगी ही होगी। Let the world know you are hiring. हमेशा दुनिया को बता दीजिए कि आप हायरिंग कर रहे हैं, छुप के चुपचाप नहीं। ये नहीं कि जब जरूरत पड़े तब कहते हो भैया किसी को भेज दो यार काम चलाओ, तो वो जब काम चलाओ भेजेगा तो वो काम चलाओ ही होगा, है ना। हमेशा पेपर में ऐड देते रहना होता है, लोकल पेपर में ऐड, मैगजीन में, बहुत सारी तरीके हैं जहाँ पे आप परमानेंट स्टॉक लगाए रहेंगे अपने यहाँ पे, तो बंदों को भी डर लगा रहेगा कि यार एक्स्ट्रा में सब रखा हुआ है, हमको भी काम कायदे से करना, नहीं तो लात मार के भगा देंगे। उनको रीजनेबल देखिए रेज्यूमे से ज्यादा कि उनको ज्यादा जरूरतमंद अगर नीडी पीपल हैं तो वो अच्छे से काम करते हैं, और वैसे अगर जरूरतमंद नहीं है तो वो काम नहीं करते हैं, है ना। जिनको नीड है, जरूरत है, लेकिन सिर्फ पैसे के लिए अगर आ रहे हैं तो वो ज्यादा दिन तक नहीं टिकेंगे। पैसे के साथ में उनके अंदर मिशन होना चाहिए, पैशन होना चाहिए, कंपनी को आगे बढ़ाना चाहिए, अपने को आपको बढ़ाना चाहिए। ऐसे लोग नहीं कि सिर्फ अपना सिर्फ बेपिल करना चाहते हो, है ना, बिल पे करना चाहते हो, बाकी उनके अंदर कोई उमंग, कोई जज्बा कुछ आगे है नहीं बढ़ने का, तो ऐसे लोगों को नहीं। हो सके तो इंटरव्यू आप खुद लीजिए, मैं ज्यादातर इंटरव्यू मैं खुद लेता हूँ, तो पता चलता है कि कौन कौन सी स्किल्स हैं स्पेसिफिक उनको डिजाइन कर रखा है ना। Know what to look for, आपको पता होना चाहिए कि आप कौन कौन से बंदे को ले रहे हो अपने कंपनी में, आपको किस तरह के बंदे चाहिए हैं, है ना, पता होना चाहिए। जैसे मैं क्या क्या देखता हूँ, मैं देखता हूँ willingness to do whatever it takes. मैं उनमें देखता हूँ कि उनमें कुछ भी करने का है, वो ये तो नहीं कि हम उनसे बोले ये करो, वो ये नहीं कर पाएँगे, ये करेंगे, ये नहीं करेंगे, वो नियम शर्तों वाले नहीं चल पाते हैं। कॉम्प्लायंस विद ऑर्डर्स, फ्लेक्सिबल हो, और सबसे बड़ी चीज जो मैं देखता हूँ attitude, positive attitude, positivity must है। नेगेटिव लोगों को अपनी लाइफ से, अपनी जिंदगी से अलग करिए। Ability to see an order through without drama, जो ड्रामेबाज होते हैं, जो ड्रामा करते हैं, उनसे बचिए भैया, वो नहीं। स्पीड ऑफ मूवमेंट, जो तुरंत काम करते हो, fast. Willingness to die for the cause, जो मरने को तैयार हो जाएँ, अपनी जान तक दे दें, ऐसे जुझारू लोग चाहिए होते हैं, कर्मठ लोग चाहिए होते हैं। Possession of a book of business, customer who need our product, और जिन्होंने बिजनेस के बारे में, सेल्स के बारे में या किसी भी तरीके से इस तरीके से सेल्फ हेल्प वाली बुक्स पढ़ रखी होती हैं, मैं उन लोगों को प्रेफर करता हूँ, वरना नहीं। और मैं देखता हूँ कि उन्होंने जहाँ पे वो पहले थे वहाँ पे उन्होंने टारगेट हिट किए हैं, कुछ अचीव किया है, प्रोग्रेस किया है, या वहीं पे बरसों से वहीं पड़े हैं, जहाँ पड़े हैं वहाँ पड़े हैं। Are they involve with their families, वो फैमिलीज से जुड़े हुए हैं, ऐसे तो नहीं रान सांड तो नहीं है कि वो उन्हें दीन दुनिया से मतलब ही नहीं किसी से, बिल्कुल कोने में पड़े रहते हैं, ऐसे नहीं। कम्युनिटी ग्रुप में जो आते जाते रहते हो, मिलते हो, मिलनसार हो, हंसमुख हो, है ना, कुछ हो चाहे ना हो लेकिन चेहरे पे स्माइल जरूर रहती हो, खुश मिजाज हो, कोई भी काम आता हो नहीं आता हो लेकिन अगर बोलो तो वो बोलते हैं सर मैं आपके लिए कर देता हूं ये। तो ऐसे लोग मुझे चाहिए होते हैं जो यस बोलें, हाँ बोलें, है ना। Do they have reasons to do well in job like a family to take care of. उनके पास कारण होना चाहिए कि वो जॉब क्यों करना चाहते हैं। जो ऐसे ही टाइम पास कर रहे हैं वो नहीं, है ना। जिनके पास वजह हो, जो जरूरतमंद है, जरूरतमंद को पहले नंबर पे लीजिए क्योंकि जो जरूरतमंद है वो अच्छे से काम करता है। Do they just want the job without caring, जिन्हें परवाह नहीं उन, उनको नहीं। हैव दे, और उन्होंने अवार्ड ले रखा है, उन्हें कभी रिकॉग्नाइज किया गया है या कुछ है, है ना, और उन्होंने बुक पढ़ रखी तो कौन सी पढ़ी है, और वो जो जल्दी आते हैं, जो टाइम के पाबंद तो हो लेकिन जो जल्दी आते हैं और देर तक टिकते हैं, वो मेरी निगाह में पहले नंबर पर होते हैं। Show up early and stay late, जो पहले आते हैं और देर तक टिके रहते हैं, मैं चेक करता हूं। इसीलिए जब भी मैं इंटरव्यू लगाता हूं मैं सुबह सुबह लगा देता हूं, पांच बजे, साढ़े चार बजे, साढ़े पांच बजे, मॉर्निंग में छह बजे, और टाइम की पंक्चुअलिटी है। पांच बजे छह बजे मैंने इंटरव्यू लगा दिया तो जो बंदा पांच बजे आ गया टाइम पे, समझ जाओ इंटरव्यू के लिए। अगर वो आते हैं और आपको रेवेन्यू के बारे में और किसी और चीज के लिए बताते हैं तो मैं उनसे पूछता हूं कि आप क्या कर सकते हैं और कंपनी के, तो वो इस तरीके से अगर हैं तो वो तो ठीक है, और वो पॉजिटिवली स्पीक करते हों, ठीक है। और do they ask you what you want and need, और take the time to show you what you are doing wrong. Do you want to around this person every day, giving them orders, working with them and spending time with them. और मैं ऐसे लोगों को देखता हूं जो पैसे के अलावा भी मोटिवेटेड रहते हैं, जिनका मकसद सिर्फ पैसा कमाना नहीं है, उसके अलावा भी मोटिवेटेड, मतलब वो पैसा तो कमाना चाहते हैं लेकिन कुछ फर्क डालना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि दुनिया में कुछ फर्क पड़ जाए, किसी की लाइफ में कुछ अच्छा कर दें, किसी की जिंदगी में कुछ भलाई कर दें, लोगों की हेल्प जो करना चाहते हो, जो, जो अच्छे काम करना चाहते हो। मतलब पैसा तो कमाना है, पैसा कमाना तो मकसद है, लेकिन इसके साथ में बहुत कुछ दूसरों के लिए भी जो कर दें, वो पहले नंबर पे मैं देखता हूं उनको। Hire people who want to make money and make a difference, not just people who have bills to pay. ठीक है, the entrepreneurial employee will always focus on the opportunity, not just the money. मैं लोगों से बात करता हूं कि आपको सिर्फ पैसा चाहिए यहां पे या आपको अपॉर्चुनिटी दिख रही है मेरी कंपनी में। तो अगर उनको अपॉर्चुनिटी दिखती है तो वो जुड़ जाते हैं। ये चेक करने के तरीके हैं। मैं देखता हूं कि यहां पे अपॉर्चुनिटी है, तुम यहां पे बहुत सारी चीजें कर सकते हो कि सिर्फ पैसा तुम्हें चाहिए, तो बोलते हैं सिर्फ पैसा, जाओ, अपॉर्चुनिटी आओ। Your job not, your job is not to take care of other people's confusion. Your job is to keep the confused out of your organization. मुझे एकदम क्लियर फोकस्ड बंदे चाहिए होते हैं जिनके अंदर तीन चीजें हों, फोकस हो, सिस्टम फॉलो करते हो और कंसिस्टेंट हो।
तीन क्वालिटी है, डन। सरप्राइजिंग पीपल को मैं हायर कर लेता हूं जो सरप्राइज होते हैं, है ना। Chase the talent and persist till they are yours. Talented people हैं उनको भी हायर कर लेते हैं और, और उनके, उनके टैलेंट को आप चेस कीजिए। जो टैलेंटेड बंदे हैं ना उनके टैलेंट को चेस कीजिए और वो आपके हो जाएंगे। और रिश्तेदारों को और अपने दोस्तों को कभी भी भैया मैं जॉब पे नहीं रखता हूं। क्यों? क्योंकि ये लोग आपको ब्लैकमेल बहुत करते हैं, इनकी एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा होती हैं और आप इनसे अपना मनचाहा काम नहीं करवा सकते। मैं मना नहीं कर रहा हूं कि आप रखें ना रखें, लेकिन मेरे हिसाब से अननोन लोग ज्यादा बेहतर काम कर पाते हैं। I have to recruit constantly just to keep finding people. तो आप बताइए कि आप कब हायर करते हैं, व्हेन टू हायर, जब आपको जरूरत होती है तब, प्यास लगने पर कुआं खोदते हैं या हमेशा आपके यहां पे हायरिंग रहती है? ठीक है, किसको हायर करते हैं, उनकी पर्सनल ट्रेट्स आपके पास होना चाहिए, डाइवर्सिटी होना चाहिए, नॉट फॉर स्किल्स, ट्रेनिंग आपके पास हो, अट्रैक्ट द राइट पीपल, है ना, ट्रेनिंग आपकी जबरदस्त हो, प्रोफेशनल क्वीन बी रोल आपके अंदर होना चाहिए। क्वीन बी के बारे में हमने बात की थी ना, कल क्वीन बी रोल के बारे में बात की थी, तो उसमें आपको बताया था कि क्वीन बी आपको कैसे दिखेगा। जितनी भी एक्टिविटीज हैं आप अपनी, क्वीन बी कस्टमर भी होता है, क्वीन बी आपका रोल है, कंपनी का रोल है, एम्प्लॉय का भी रोल है, तो वो आपको सब क्वीन बी, कल मैंने बताया था कि आप अपने पच्चीस छब्बीस तरीके लिख लीजिए, उसमें से एक एक हटाते रहिए, हटाते रहिए, हटाते रहिए, देखिए कि कौन सा काम है जो आपको क्वीन बी। एक और तरीका है कि आप डेली जब ऑफिस आते हैं तो डेली डेट डाल के अपना देख लीजिए कि आप टाइम एनालिसिस वर्कशीट आप अपनी बनाइए, मैं आपको ग्रुप में दे दूंगा, उसमें आप डेली डेट डालिए कि आप क्या-क्या एक्टिविटी करते हैं, कितने बजे शुरू करते हैं, कितने बजे खत्म करते हैं, कितना टाइम लगा, और डिसाइड करिए आठ दिन का, उसका दस दिन का, आठ दिन का बनाइए, ताकि आपको पता लग जाए कि आपका डेली वर्क क्या है। जैसे सुबह आ गए आप, तो सुबह आके आपने कस्टमर से बात की दस से साढ़े दस तक, इसमें इतनी देर लगी, फिर आपने पेपर वेपर वर्क करा, उसमें इतनी देर लगी, फिर आपने अकाउंट्स देखे, फिर आपने व्हाट्सएप चलाया, खाना खाया, दोस्तों के साथ बातें की, फिर आप इधर चले गए, उधर चले गए, बैठे हैं, है ना। तो जो भी है आपका लिखते रहेंगे। अब आप उसके बाद डालेंगे कि आप ये काम खुद करेंगे या इस काम के लिए किसी को ट्रेन कर देंगे या डेलीगेट करेंगे या सिस्टम करेंगे, सॉफ्टवेयर या आउटसोर्स करवाएंगे। आपको ये काम नहीं करने, मतलब आप टेक्नोलॉजी का यूज लेंगे, कुछ भी लेंगे, कौन कौन से काम में से आप खुद को बाहर निकाल सकते हैं, तो इससे भी आपको अपना क्वीन बी रोल मालूम हो जाएगा। अब हमने आज हम एक बिजनेस मॉडल के बारे में बात करेंगे। पहले नंबर पे तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपका, आपका एग्जैक्ट कस्टमर कौन है, डेमोग्राफिक और सारी चीजें आपको पता होना चाहिए कि not every prospect is your customer, her prospect आपका कस्टमर नहीं होता है। ये बात अपने दिमाग में बैठा लीजिए। हम में से ज्यादातर लोग यही गलती करते हैं कि हम सबको बेचने की कोशिश करते हैं कि यार फिर दुखी होते हैं, यार इसने लिया नहीं, यार ये हाथ से चला गया। हाँ, कोशिश करनी चाहिए, मैं मना नहीं कर रहा हूं कि कोशिश नहीं करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, बट ये बात ध्यान रख लीजिए कि हर कोई आपका कस्टमर नहीं है, मतलब हर प्रोस्पेक्ट आपका कस्टमर नहीं है। जो ज्यादा मचमच करते हैं, जो ज्यादा दिमाग खराब करते हैं, जो पैसा उधारी करते हैं, जो कस्टमर इज किंग होता है, मानता हूँ, बट कस्टमर इज किंग कौन है? जो पे करता है, जो पैसा देता है। पेइंग कस्टमर इज किंग, है ना, क्योंकि आप धंधे के लिए बैठे हैं और जो आपको और जो आपको पैसे के लिए रुला रहा है, जो आपसे मचमच कर रहा है, जो दिमाग खा रहा है, वो आपका किंग कस्टमर नहीं है। ऐसे दो कौड़ी के कस्टमर्स को निकाल निकाल के सी ग्रेड, ए बी सी ती, तीन तरीके के कस्टमर्स होते हैं। तो ए ग्रेड वाले रखिए, सी वालों को हटा दीजिए, क्योंकि ये आपका दिमाग खाएँगे और कुछ नहीं, ये आपकी जिंदगी बर्बाद करेंगे और कुछ नहीं, क्योंकि आप इनके लिए कुछ भी कर दो ना, जान भी दे दो, आप इनके लिए अपनी गर्दन भी काट के रख दो ना, ये कहेंगे इसने अपने फायदे के लिए गर्दन काटी, मेरे लिए थोड़ी ना। एहसान फरामोश है। तो जब से मैंने एहसान नाशुक्रों के साथ में काम करना बंद किया है, और एक होता है एहसान फरामोश, एक होता है नाशुक्रा। तो एहसान एक होता है एहसानमंद और एक होता है नाशुक्रा। तो जब से मैंने एहसानमंद लोगों के साथ में काम करना शुरू करा, मेरा बिजनेस बहुत तेजी में बढ़ा। नाशुक्रों को छोड़ दीजिए, नाशुक्रों के साथ में आप काम करेंगे ये जिंदगी बर्बाद कर देंगे आपकी, सही बता रहा हूं। तो आप देखिए कि कौन कौन शुक्रगुजार बंदे हैं, उनके साथ में काम करिए, और ये एहसान फरामोश नाशुक्रे हैं, इनको लात मारिए, बिजनेस से निकालिए, सी ग्रेड वालों को निकाल दीजिए। तो यहां पे देखना होता है क्वीन बी कस्टमर कौन है, one who fits into your business model, तो कौन सा आपके बिजनेस मॉडल में फिट बैठता है कस्टमर। तो हर एक को आप नहीं बेच सकते हैं। कौन से कस्टमर हैं जो आपके लिए फिट हैं, उन्हीं को धन्यवाद दीजिए, जो आपसे खुश रहते हैं, जो आपसे काम करते हैं। जो झिकझिक कर रहा है ना, स्टार्टिंग में ही दो चार बार आपसे झिकझिक हो गई, समझ लो वो बंदा सही नहीं है, उसके लात मारो, किक मारो, आउट। क्योंकि जो बंदा स्टार्टिंग में ही आपके साथ में बदतमीजी कर रहा है वो आपके लिए है ही नहीं, उसको भगाओ, उनको छोड़िए। सी ग्रेड वाले पैसे भी कम देते हैं, दिमाग भी ज्यादा खाते हैं, आपका खून भी बहुत पीते हैं, और ये बिल्कुल बेकार कस्टमर है। ए ग्रेड वाले हैं जो आपको भरपूर पैसा देते हैं, अच्छे से बात करते हैं और इज्जत देते हैं, ये अच्छे हैं। बी वाले भी सही हैं, बी वाले भी थोड़ा बहुत, लेकिन ये सी वाले जो हैं ये आपसे कंसेशन भी बहुत मांगेंगे, डिस्काउंट भी बहुत मांगेंगे, और फिर बुराई भी आपकी ही करेंगे जाके बाहर, है ना। आप इनके साथ में जितना ज्यादा एहसान करेंगे ये उतना ही ज्यादा आपका फिर बदनाम करेंगे आपको। तो ऐसे लोगों से छूटिए। तो यहाँ पे तीन है, ये स्क्रीन पे आपको देखिए, आपको दिखाई दे रहा है, ये स्क्रीन नोट करिए। Not every prospect is your customer. तीन चीजों में से दो चीजें आपको चुनना होती है, एक होती है क्वालिटी, एक होती है सर्विस, एक होता है लो प्राइस। तीनों चीजें आप नहीं दे सकते हैं। अगर आप तीनों चीजें देंगे तो आप बर्बाद हो जाएँगे। आपका बिजनेस ग्रो कब करता है? जब आपकी क्वांटिटी हाई हो और महँगी, ज्यादा पैसे पे, मतलब हाई प्राइस पे आप बेचते हो। हाई प्राइस पे ज्यादा चीजें आप बेचेंगे तो आपका बिजनेस मॉडल सर्वाइव करेगा, तो आपका बिजनेस ग्रो करेगा, तो आपका बिजनेस मॉडल बेस्ट है, तो आपका बिजनेस मॉडल अच्छा है। जब आप क्वांटिटीज इनफ हो और हाई प्राइस पे ज्यादा क्वांटिटीज पे माल बेचते हैं तो, तो आप जल्दी से ग्रो कर पाएँगे। अगर आप लो प्राइस के चक्कर में फंस गए और आप क्वालिटी भी देना चाह रहे हैं और सर्विस भी देना चाह रहे हैं तो भाई बर्बाद हो जाएँगे आप। इन तीन में से आपको सिर्फ दो चीजें सिलेक्ट करना है, यानी आप क्वालिटी दे रहे हैं तो फिर सर्विस नहीं देंगे, लो प्राइस पे अगर आप काम कर रहे हैं, लो प्राइस पे सर्विस दे रहे हैं तो फिर क्वालिटी नहीं होगी, ठीक है। इस बिजनेस मॉडल को अच्छे से समझ लीजिएगा। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो हाई क्वालिटी होते हैं और हाई सर्विस होती है जिनकी, मतलब सर्विस देते हैं तो वो हाई प्राइस रखते हैं, वो लो प्राइस नहीं रखते हैं। आप अच्छे किसी होटल रेस्टोरेंट में जाएंगे तो वहां पे सस्ते में काम नहीं मिलेगा आपका। आप वही चाय ढाबे पे बैठकर रोड के किनारे पी लेंगे तो वहां पे सस्ते में मिल जाएगी, लेकिन सर्विस नहीं होगी। क्वालिटी भले ही हो सकती हो, खाना अच्छा हो, लेकिन खाना भी बहुत अच्छा नहीं होगा। एक फाइव स्टार है, एक थ्री स्टार है, एक धर्मशाला है, अंतर है इनमें। क्या अंतर है? क्वालिटी का, सर्विस का और पैसे का। एक रूम आपको मिल जाता है होटल में हजार रुपए रात में, और एक रूम आपको मिल जाएगा सौ रुपए रात में। तो हजार रुपए रूम और सौ रुपए रूम और बीस हजार रुपए रूम और तीस हजार रुपए रूम, कुछ तो अंतर होगा। तो यहां पे थोड़ा सा समझेंगे इसको, बिजनेस मॉडल को। अगर आपने ये चीज समझ ली तो जो कस्टमर हाई, मतलब यहां पे एक चीज आपको समझना है कि जो बंदा सौ रुपए वाली चीज लेता है वो हजार वाली नहीं लेगा। जो फाइव स्टार होटल में नाइट गुजारते हैं वो कभी भी धर्मशाला में नहीं रुकेंगे, और जो धर्मशाला वाला बंदा है वो कभी भी फाइव स्टार होटल में नहीं जाएगा। ये चीज अपने दिमाग में आप अच्छे से बिठा लीजिएगा। आईफोन जो लेता है वो कभी भी छोटा मोटा फोन नहीं लेगा, जो छोटे मोटे फोन लेते हैं वो कभी आईफोन नहीं लेंगे। तो यहां पे ये चीज समझना है कि हर कोई आपका कस्टमर नहीं है। तो जो आ रहा है ठीक है, नहीं आ रहा है जाने दो, ठीक है। बिजनेस मॉडल ये चीज समझ में आ जाइए। Not every prospect is your customer, क्योंकि क्यूएस मॉडल होता है, एक होता है क्वालिटी और सर्विस। अगर क्वालिटी और सर्विस दोनों चाहिए तो उसके लिए रोकड़ा लगेगा। रोकड़ा फोकट वाला काम कोई नहीं, फोकट में कुछ नहीं मिलता। आपको पे द प्राइस, आपको पैसा देना पड़ता है, तभी आपको सारी चीजें मिल पाती हैं। जो इन तीनों चीजों के लिए लड़े, समझ लो वो बंदा आपके लिए नहीं है सही, ठीक है। Not every prospect is your customer. तो इनमें से ये मॉडल है, इसमें से आप अपना देखिए कि आपका बिजनेस मॉडल क्या है। दो ही आप सिलेक्ट करेंगे तभी आप अच्छे से काम कर पाएंगे, ठीक है। तो यहां पे आपको देखना है कि एक होता है गुड, एक होता है चीप, एक होता है फास्ट। तो आपको कौन सा करना है? गुड एंड चीप तो won't be fast, fast and good won't be cheap, और cheap and fast won't be good. आपको ये चीज समझना होती है। बिजनेस मॉडल को इसको समझ लेंगे और अपना क्वीन बी रोल अपना निकालेंगे, अपनी कंपनी का निकालेंगे और क्वीन बी रोल अपने कस्टमर का। तो एग्जैक्ट आपको अपने कस्टमर समझना होता है। कस्टमर क्लैरिटी के लिए एक और सेशन हम अपना रखते हैं जिसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं डेमोग्राफिक कि आपका किस एज का है, क्या है, पूरा ए टू जेड उसमें हम विस्तार से पूरी बात करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको नहीं क्लियर हो पाता है तो अलग से आप वो सेशन ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं जिसमें हम आपका कस्टमर आइडेंटिफाई, उसका बाइंग प्रोसेस, सारी चीजें करवा देंगे। तो अब आपको अपने बिजनेस को मॉनिटर करना होगा थ्री एम से। थ्री एम आपका बिजनेस मॉनिटर क्या होगा? आपको तीन चीजों पे फोकस करना है। एक तो है रोकड़ा पैसा, मनी, पैसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और क्वीन बी रोल आपके कंपनी का, और मार्केटिंग। तीन चीजों पे आपको फोकस करना ही करना है। इनकम सेल्स पे, मार्केटिंग पे और कंपनी के क्वीन बी रोल पे। अब यहाँ पे आपको डेली डेली पे पहले फोकस करना है, डेली डेली रिपोर्ट लेना है, डेली डेली अपडेट लेना है, फिर धीरे से हफ्ते में लेना है, फिर चौदह पंद्रह दिन पे लेना है, फिर महीने में लेना है, फिर तीन महीने पे क्वार्टर पे, फिर आप छह महीने पे, फिर साल भर में। ऐसी रिपोर्टें जाती हैं, ऑडिट होता है ना साल भर में, तीन महीने में। तो एक बार आपने सिस्टम और सारी चीजें डेवलप कर ली तो फिर आपकी सारी चीजें ऑर्गेनाइज्ड हो जाएंगी। तो इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आज का असाइनमेंट है कि आपको क्वालिटीज की लिस्ट बनानी है कि आपके न्यू टीम मेंबर में क्या-क्या क्वालिटीज होना चाहिए। मैंने बहुत सारी आज बताई है, नोट कर लीजिएगा, बाकी आपको रिटर्न में भी मिल जाएंगी। Create a thirty day training program, आपको अपने यहाँ पे एक ट्रेनिंग प्रोग्राम जरूर बनाना है कि टीम को मोटिवेट कैसे रखें, how to stay motivated, how to pump, उन्हें पंप करना होता है, उनके सपने दिखाना होता है, उन्हें बताना होता है कि बहुत बड़ा महल उन्हें मिलने वाला है एक, अगर वो हमारे साथ काम करेंगे तो उनको मोटिवेट करना होता है, इंस्पायर करना होता है, डेली डेली करना होता है। हंड्रेड वेज हम देते हैं कि वो मोटिवेट रहें और आपके साथ में बिना सैलरी के भी काम कर सकते हैं अगर आप उन्हें मोटिवेट और इंस्पायर कर देंगे डेली। लेकिन उन्हें डेली भरना होता है, डेली बारूद उनकी भरना होती है। अब ये उनके ऊपर है कि उनकी बारूद कैसी है, गीली है कि सूखी है, कैसे दगेंगे, लेकिन भरना आपको है, रोज मोटिवेट करना है। तो उसके लिए आपके पास ट्रेनिंग सिस्टम है, लोग हैं, बंदे हैं, डिपार्टमेंट है जहां पे डेली डेली उनको ये सारी चीजें मिलती हैं। ठीक है, एक चार्ट बनाना है आपको क्वीन बी रोल का, कस्टमर का, अपना और अपनी कंपनी का, और बिजनेस मॉडल हो गया। ठीक है, वाई ठीक ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।